इस वक्त हम फुलवारी से aiims की तरफ जाने वाला रास्ते एन एच अंठानवे के पास खड़ा हूं और यह एन एच अंठानवे रोड है। यह रोड जो है फुलवारी यानी कि अनिसाबाद से फुलवारी गोलंबर होते हुए पटना के aiims रोड तक जाती है और aiims से सीधे यह पालीगंज होते हुए यह रोड औरंगाबाद तक जाती है। अब मैं दिखला रहा हूँ यह रोड की स्थिति। आगे aiims हॉस्पिटल है, उससे सामने है जो एडवांस मल्टी स्पेशलिस्ट हॉस्पिटल है, इसमें एडवांस इलाज होता है। अब देखिए यहाँ पर देखिए एक बार पानी से भरा हुआ है पूरा रोड, रोड पर तालाब बना हुआ है और इस तालाब में अगर बाइक से कोई जाता है, कोई जाएंगे थोड़ा सा भी फिसलन होगा, गिरेंगे और लगले एडवांस हॉस्पिटल में आपका एडवांस इलाज हो जाएगा। यहाँ देख लीजिए जहाँ मैं खड़ा हूँ इस रोड के गति कि इस रोड पर पानी जमा हुआ। अभी कोई बरसात का सीजन नहीं है, कभी बारिश भी नहीं हुआ है, अभी ठंड का मौसम है, फिर भी रोड पर इतना पानी भरा हुआ है। यह क्यों भरा हुआ है, सवाल तो बनता है। और यह हमारे सरकार की वजह से और हमारे सिस्टम में बैठे भ्रष्ट अधिकारियों के वजह से यह हाल हो चुका है इस रोड का। इस रोड से ambulance जाती है पटना के aiims हॉस्पिटल में। अब देखिए कि जब रोड का यह हाल है तो aiims हॉस्पिटल में जाने के लिए ambulance के लिए कितना दिक्कत होता होगा, कितना आ, लेट से पहुंचती होगी ambulance गाड़ी। और ambulance जो है इस रोड से गुजरती है तो एकदम कितना लेट से पहुंचती है। अब देखिए इस रोड पर कुछ बच भी नहीं रहा है, कुछ भी नहीं बच रहा, सिर्फ पानी है, रोड है ही नहीं। देखिए भाई साहब कैसे टांग ऊपर करके जा रहे हैं। अब देखिए जो भी लोग जा रहे हैं कैसे जा रहे हैं, ट्रक आ रही है। अब देखिए कि कितना बुरा स्थिति इस रोड का है। आप समझ सकते हैं, सोच सकते हैं कि यह देखिए यहाँ पर एक सीमेंट दुकान था, दुकान भी बंद हो गया। देखिए किस तरह से पानी, देखिए किस तरह से लोग नेट रहे हैं। देखिए अब ये भाई साहब साइकिल वाले हैं, पिकअप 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 से आई और नेटा दी। अभी जहां मैं खड़ा होकर रिपोर्टिंग कर रहा हूं मुझे भी पड़ सकता है पानी। देखिए सब लोग बाइक से आ रहे हैं कैसे, अगर गलती से भी गिर गए तो समझिए कि क्या उनका हश्र होगा, क्या उन पर बीतेगा। अभी देखिए दोनों तरफ पानी है, रोड के इस साइड भी और रोड के इस साइड भी पानी भरा हुआ है। एक बार हम अपने सहयोगी से चाहेंगे कि वो दिखाएं कि पानी कैसे भरा हुआ है। देखिए पानी भरने का कारण यही है कि नाला जो है इस तरह से हो चुका है, नाला बिल्कुल भरा हुआ है, नाला में पानी जा नहीं सकता है, पूरा नाला भरा हुआ है, जहाँ तहाँ उखड़ा कबड़ा हुआ है। और नाला है जो रोड से ऊंचा है, जिसके वजह से घर का पानी और रोड का पानी रोड पर ही रह जाता है, नाला में जा नहीं पाता है। अब देखिए इस रोड का तालाब हो चुका है। यहाँ के लोग अब क्या करेंगे? अब यहाँ जो रहते हैं उनको तो नाव न खरीदना पड़ेगा इस रोड पर चलने के लिए। बाइक से कैसे जा पाएंगे, गाड़ी से कैसे जाएंगे? देखिए कितना बुरा स्थिति है पूरे इस एरिए में। यानी कि अगर फुलवारी से aiims हॉस्पिटल तक जाते हैं तो पूरा रास्ता में यही मिलेगा आपको। हर जगह रोड पर पानी जमा हुआ है, हर जगह यही स्थिति बना हुआ है। ambulance से जब गुजरती है इससे तो ambulance को जाने में भी लेट होता है और ambulance में जो पेशेंट जा रहे होते हैं मरीज, उनको जाने में कितना देर होगा और इलाज होने में लेट होगा। कई बार ऐसा होता है कि ambulance को लेट पहुंचने के कारण उसमें सवार पेशेंट रास्ते में ही दम तोड़ देते हैं, यह खराब रोड की वजह से। अब इसका जिम्मेवार कौन लेगा? बाइक से लोग जाते हैं तो हेलमेट नहीं रहेगा तो फाइन भरिए, गोड़ में जूता नहीं रहेगा तो फाइन भरिए, आपका लाइसेंस नहीं है तो फाइन भरिए, लेकिन यह रोड खराब है तो इसका फाइन कौन देगा? कौन देगा इसका फाइन? कोई है इसका जिम्मेवार? आज से नहीं, इस रोड का मैं बता दूं कि यह रोड सालों से खराब है और किसी का भी नज़र इस पर नहीं पड़ता है। और मैं बता दूं कि जब यह रोड खराब थी तो रोड को बनाने में दो साल से अधिक भी लग गए हैं समय, दो साल तक समय लगा तब जाकर के इस तरह से रोड बना। इसको पूरा उखाड़ पुखाड़ के बनाया गया था, यानी कि बनाने में भी दो साल, उस समय भी यातायात का काफ़ी दिक्कत था। और जब बन गया है उसके बाद देखिए कि अब क्या दिक्कत है। हमेशा इस रोड पर पानी जमा रहता है, कोई नहीं देखने वाला, कोई नहीं सुनने वाला, न नगर निगम वाले, न बिहार सरकार, न ही सेंट्रल सरकार। यह एन एच अंठानवे रोड है। अब यह रोड जो है फुलवारी से aiims के रास्ते होते हुए औरंगाबाद तक जाती है। अब सोच लीजिए कि इस रोड में पानी भरा हुआ है तो लोगों को कितना तकलीफ होता है। हमको तो तकलीफ होता ही है क्योंकि हम भी रोज इसी रास्ते से गुजरते हैं। खैर, इस रोड को दिखलाने का वजह एक ही है कि यह रोड जो है बन जाए और इस पर जो है बेहतरीन काम हो और अच्छे से इसका ऊंचाईकरण किया जाए, चाहे जैसे भी हो इस रोड पर पानी नहीं जमा जमा होना चाहिए, तभी इस रोड का और इस एरिए का भविष्य उज्जवल होगा और aiims हॉस्पिटल में जो रोगी इलाज कराने जाएंगे वो सही समय पर पहुंच पाएंगे, नहीं तो रास्ते में ही दम तोड़ना पड़ जाएगा। आप देख रहे थे C K T V India news, Chitranjan Kushwaha के साथ, हमारे सहयोगी संजीत के साथ। नमस्कार, जय हिंद। अगर अच्छा लगा हो तो जरूर शेयर कीजिएगा, पहली बार शेयर करने के लिए बोल रहे हैं।